हिमाचल परदेश में गुरुवार को मौसम का मिजास बदल गया है सुबे के शीमला कुलू मनाली समेट कई उन्चाई वाले इलाकों में बारिश और बरफबारी हो रही है मौसम विभाग ने सुबे में गुरुवार और शुकरवार के लिए येलो अलर्ट जारी किया है मौसम विभाग के अनुसार सुबे में 16 दिसंबर तक मौसम खराब रहेगा जानकारे के नुसार शीमला में गुरुवार सुबह तड़के ही बारिश हो रही है इसके अलावा कूफरी नारकंडा और अन्ये इलाकों में बर्फ बारी हुई है मौसम विभाग के नुसार कलपा में 3.5 सेंचिमिटर और के लौंग में 5.5 सेंचिमिटर बर्फ बारी दर्च की गई है मही बरफबारी के चलते हाथसों के खत्रे को देखती हुई शिमला नारकंडा हाईवे बड़े वहनों के लिए बंद कर दिया गया है सुन्नी के पास बसंतपूर से बड़े वहनों को रामपूर भेजा जा रहा है हर्याना में मोसम ने करवट ली है बादल चाय हुए हैं मोसम विभाक के अनुसार पस्चिम विभोक्ष का असर पूरे हर्याना में देखने को मिलेगा इसके चलते 13 दिसंबर को 25 से 35 किलोमेटर प्रतिक घंटे की गती से हावा चल सकती है कुछ हिलाकों में तेज बारिश होने के साथ ओले भी पढ़केने के असार है पस्चिम विभोक्षोग का असर खत्म होते ही 14 दिसंबर से गहरी धूंद असर दिखा सकती है आज भी हर्याना के कई शेत्रों में हलकी बुंदा बांदी हुई पानिपत का नाल अंबाला कुछ शेत्र के साथ साथ कई हर्याना के कई हिस्सों में हलकी बुंदा बांदी हुई जिससे तापमान में भारी गिरावट आई है नियुन्तम तापमान में गिरावट आजाने के बाद काफी ठंड महसूस की गई है आज नियुन्तम तापमान 13 डिगरी पर पहुँच गया है जबकि अधिक्तम तापमान 21.8 रहा लेकिन 13 डिसंबर को हरियाना के कई स्थानों पर ओले पढ़ने की संभाव ना है जिससे तापमान में और भी गिरावट आएगी आज दिन में सर्दी बढ़ जाने से लोग छुचुचूते हुए नजर आए 14 डिसंबर को आधा हरियाना गहरे दुंद की चपेट में होगा J.B.D. Banquets लाए है Incredible Marriage Palace, Raj Gharana and the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Raj Gharana and Jyoti Garden, a J.B.D. Banquets Enterprise ऐसे ही लेटेस कोबरे पाने के लिए बैल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंवाद